हेलो गाइस, मैं सूरज राज अपने यूट्यूब चैनल Paper Hacker में आपका स्वागत करता हूं। और आज की इस वीडियो में आपको बताने वाला हूं जो भी student MJPRU Rohilkhand university Bareilly से है, तो आज की इस वीडियो में मैं आपको 2021 में आने वाले क्वेश्चन देने वाला हूं। और इसमें जो हमारा टारगेट रहने वाला है, याद रखिए जो टारगेट रहने वाला है 2021 के एग्जाम का, वो हमारा 85% प्लस का है। चाहे कुछ भी हो जाए, तो कहते हैं ना मैं बार बार फेल हो जाता हूँ, देखते हैं कौन तुम्हें फेल करने वाला है एग्जाम यूनिवर्सिटी MJPRU Rohilkhand में, समझ रहे हो। देखते हैं रोहिलखंड यूनिवर्सिटी में कौन आपको फेल करने वाला है। तो जो जो क्वेश्चन आपको बता रहा हूँ उन क्वेश्चनों को याद कर लेना, बाकी तुम्हें कोई पैदा नहीं है, सच बता रहा हूँ, कोई पैदा नहीं है यूनिवर्सिटी के अंदर कि आपको फेल कर सके, समझ रहे हो मेरी बात को, ठीक। तो क्या करना है आपको, देखिए आप BSc 3rd year वाले हैं और जूलॉजी का Q paper है, तो मैंने सारे पेपर अपलोड कर रखे हैं, zoology first paper, second paper, third paper, botany, zoology, chemistry, physics, सबकी सबके कर रखे हैं। तो आप जाइए Bsc Paper Hacker को सब्सक्राइब करिए, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दे रखा है Bsc paper hacker YouTube channel का, वहां यूनिवर्सिटी बाय यूनिवर्सिटी में अपलोड कर रहा हूँ। साथ ही साथ यहाँ की बात की जाए तो यहाँ भी मैंने आपको पेपर है, अब जब प्ले लिस्ट में जाएंगे तो Bsc ऑल यूनिवर्सिटी वहां लिखा गया, ऑल यूनिवर्सिटी 2021 में आने वाले क्वेश्चन, अब वो सभी यूनिवर्सिटी के लिए हैं जो मैंने 2021 में दे रखे हैं। इस Paper Hacker पर देखेंगे, यदि Bsc Paper Hacker पर देखेंगे तो यूनिवर्सिटी यूनिवर्सिटी मिल जाएगा, आपको कोई दिक्कत ही ना होगी, ठीक है। आप अपनी यूनिवर्सिटी के हिसाब से तैयारी कर सकते हैं और मैं आपको 85% ला के रहूंगा, चाहे कुछ भी हो जाए, समझ रहे हो। तो BSc 3rd year वाले स्टूडेंट है, वो जूलॉजी का Q paper देख रहे हैं, तो पहला क्वेश्चन पे टिक लगाएंगे। जो जो क्वेश्चन दे रहा हूं आप इसको हमारे नोट्स के द्वारा भी डाउनलोड करके याद कर सकते हैं और साथ ही साथ तैयारी अपनी अच्छी तरीके से कर सकते हैं। बुक, नोट्स, गैस पेपर जैसे भी आप तैयारी कर रहे हैं आप उससे कर सकते हैं। बस आपको अपने बुक में, नोट्स में, गैस पेपर में टिक लगा लेना है। पहला क्वेश्चन आपको देखिए, पुनर्योजित जो डीएनए टेक्नोलॉजी होती है, रिकॉम्बिनेंट डीएनए टेक्नोलॉजी से बोलते हैं, ठीक है, डीएनए टेक्नोलॉजी रिकॉम्बिनेंट, मतलब कि जिसे बोलते हैं रिकॉम्बिनेंट डीएनए टेक्नोलॉजी, ये बहुत ही ज्यादा एग्जाम में बनती है, बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो याद रखिए रिकॉम्बिनेंट डीएनए टेक्नोलॉजी होती क्या है, इसके बारे में आपसे पूछेगा, याद कर लीजिए, ठीक। Next question, gene gene cloning क्या होता है, क्लोनिंग, जीन क्लोनिंग को याद करेंगे, मोस्ट इंपोर्टेंट। उसके बाद में आता है रिकॉम्बिनेंट डीएनए टेक्नोलॉजी विकास योगदान। देखिए जब मैंने ऊपर ये क्वेश्चन आपको दिया है, इस क्वेश्चन को आपको विकास कैसे हुआ और इसका योगदान क्या है, ये आप याद करेंगे, ठीक है। तो यही क्वेश्चन है, ठीक है, रिकॉम्बिनेंट डीएनए टेक्नोलॉजी क्या है, उसका विकास कैसे हुआ, उसका योगदान क्या है, ये क्वेश्चन देखेंगे, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, वैक्सीन क्या होती है। अभी आप जान रहे हैं जो वैक्सीन लग रही है, कोविड नाइन्टीन की वैक्सीन लग रही है, तो वैक्सीन होती क्या है, इसके टाइप कितने होते हैं वैक्सीन के, वो आप याद करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन, अनुवंशिक जो यांत्रिकी है उस पर आपको निबंध देखना है, अनुवंशिक यांत्रिकी पर निबंध क्या होते हैं, ये क्वेश्चन याद करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन जो मैं बोल रहा हूं उस पर टिक लगा लो, जैविक प्रौद्योगिकी द्वारा ऊर्जा से संकट से निपटारा कैसे करें। तो देखिए जब भी हम जैविक प्रौद्योगिकी है उसके द्वारा कोई भी ऊर्जा में ऊर्जा से संकट आ जाता है तो उससे हम निपटारा किस प्रकार से करते हैं वो आप देखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन, रोग प्रतिरोधक क्षमता के टाइप कितने होते हैं, प्रतिरोधक शक्ति होती क्या है, ये आप याद करेंगे, ठीक है। जो रोग प्रतिरोधक क्षमता होती है उसके कितने टाइप होते हैं, समझ आ रहा है, और जो रोग प्रतिरोधक शक्ति होती क्या है ये आप देखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे पूछेगा सह संबंध क्या होता है, और साथ ही साथ आप ये देखेंगे प्रायिकता, ठीक है, तो प्रायिकता क्या होती है इसको आप याद करेंगे। मानक विचलन क्या होता है इसको याद करेंगे, ठीक है। स्पेक्ट्रोफोटोमीटर क्या होता है इसको याद करेंगे। इलेक्ट्रोफोरेसिस सिद्धांत क्या था इसको याद करेंगे। इसके प्रवाहित करने वाले कारक कौन कौन से होते हैं याद करेंगे, ठीक है। क्रोमो देखिए क्रोमेटोग्राफी जो क्या है, क्रोमेटोग्राफी क्या होता है इसको याद करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए मध्य विचलन क्या होता है, मध्य विचलन का मतलब क्या होता है, मध्य विचलन कहते हैं ना, मध्य विचलन को देखेंगे। और जीमोन प्रोजेक्ट क्या होता है इसको याद करेंगे। डीएनए फिंगरप्रिंट्स क्या होता है इसको याद करेंगे। जीन बैंक क्या होती है इसको याद करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन प्लाज्मिक वेक्टर के रूप में, और देखिए जो ये वाला क्वेश्चन आप देखेंगे, जो पॉलीमरेज श्रृंखला होती है अभिक्रिया, जिसे हम क्या कहते हैं, पीसीआर कहते हैं, क्या कहते हैं, पीसीआर बोला जाता है, इसको आप याद करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए जीन बैंक को हम जीन कह सकते हैं जीनिक लाइब्रेरी भी बोला जाता है, तो जेनिक लाइब्रेरी भी आप याद करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन सादर्श लर्निंग ये छोड़ दीजिए। एंटी एंटीजन और एंटीबॉडी जो प्रक्रिया होती है वो क्या होती है इसको देखेंगे, सॉरी, और साथ ही साथ जो सोरोलॉजी क्या होती है, सेरोलॉजी, सेरोलॉजी को भी याद करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन हिस्टोग्राम, देखिए हिस्टोग्राम क्या होता है इसको याद करेंगे। और उसके बाद में आप ये क्वेश्चन को याद करेंगे, जैसे कि S D S sorry S D S और एस डी एस तो पेज क्या होता है इसको याद करेंगे, ठीक है। और पेपर इलेक्ट्रोफोरेसिस इसको भी याद कर लीजिए। नेक्स्ट क्वेश्चन आंकड़ों का संग्रह संक्षेपण, ये देखना है, आंकड़ों का जो संग्रह संक्षेपण ये दोनों को देखना है। संग्रह किस प्रकार, संग्रह किस प्रकार से होता है, साथ ही साथ उनका संक्षेपण किस प्रकार से होता है ये देखेंगे, ठीक है। माइक्रोलॉजी छोड़िए, और मानक विचलन ये दोबारा से आ गया है। और इसके बाद में जीन बैंक, देखिए जीन बैंक, डीएनए फिंगरप्रिंट्स, ये पूरा सा पेज दोबारा से रिपीट हो चुका है। उसके बाद में ये क्या हुआ यार, इसमें से कुछ कम मुझे लग रहा है, इसकी वीडियोस मैं दोबारा से कनेक्ट करूंगा।